हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy F13 Android mobile phone में आप जो अपने Bluetooth की कीप्स स्टॉपिंग प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी हाँ, ऐसा होता है ना कि हम अपने जब भी Bluetooth को किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्ट करते हैं तो हमारे Bluetooth के पेज पर जो है ना कीप्स स्टॉपिंग की प्रॉब्लम आ जाती है, ठीक है। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले तो करना क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का जो एपीएन सेटिंग होती है, एपीएन सेटिंग को आपको रीसेट करना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन की एपीएन सेटिंग रीसेट करने के लिए आपको जो है मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज आपको ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर कनेक्शन का ऑप्शन मिलता है, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको ये एक्सेस पॉइंट नेम का ऑप्शन टैप करना है। अब इसके अगले पेज में सबसे ऊपर ये थ्री डॉट का ऑप्शन टैप करना है। एक छोटा सा पेज आएगा, इसमें आपको रीसेट टू डिफॉल्ट पे टैप करना है। आपको नीचे की साइड ये reset APN reset APN setting का ये पेज आएगा, इसमें आपको रीसेट पे टैप करना है। आपको नीचे लिखा हुआ आ जाएगा reset APN setting reset to default. इस तरीके से आप जो एपीएन सेटिंग को रीसेट कर देंगे तो आपके Bluetooth में कीप्स स्टॉपिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को एक बार रीसेट करना है, ठीक है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है ना कि हमारे फोन की जो नेटवर्क सेटिंग होती है कभी कभार ये प्रॉपरली ठीक तरीके से काम नहीं करती, जिसकी वजह से हमारे Bluetooth में कीप्स स्टॉपिंग की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो आपको अपने फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको सबसे ऊपर सर्च आइकन का ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको टाइप करना है। यहाँ पर आपको नीचे की साइड रीसेट का ऑप्शन होगा, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आ जाएगा, इसे टैप करना है। आपको अगले पेज में सबसे नीचे ये ऑप्शन मिलता है रीसेट नेटवर्क सेटिंग का, इसे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको फिर से इसे रीसेट पे टैप करना है। आपका नीचे लिखा हुआ आएगा नेटवर्क सेटिंग रीसेट। इस तरीके से आप जो है मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देंगे तो आपके मोबाइल फोन में जो Bluetooth की कीप्स स्टॉपिंग की प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का जो है एक बार रीस्टार्ट करना है, ठीक है। मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फोन के साइड वाला पावर बटन उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा इस तरीके का, इसमें आपको रीस्टार्ट <laughs> का ये ऑप्शन मिलता है, इसे टैप कर देना है। इससे क्या होगा, आपका फोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फोन हैंग करता है, Bluetooth में कीप्स स्टॉपिंग की प्रॉब्लम आती है, ऐसी बहुत सारी समस्याएं सॉल्व हो जाती है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने फोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है फोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, तो मोबाइल फोन का जो सॉफ्टवेयर अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियां आने लगती हैं। तो आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है, देखिए इसके लिए आपको सबसे पहले मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट चालू रखना है। इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज के अंदर आपको सबसे नीचे की साइड सॉफ्टवेयर अपडेट पे टैप करना है। तो आपको अगले पेज में डाउनलोड इंस्टॉल पे टैप करना है। आपको सॉफ्टवेयर अपडेट के इस वाले पेज में अगर कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके Bluetooth की कीप्स स्टॉपिंग की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट कर देना है, ठीक है। देखिए दोस्तों आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट ना तब तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस में से कोई भी प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं तब आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना।
फ़ोन को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन का ना सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज ओपन करेंगे तो आपको सबसे ऊपर सर्च आइकन का ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको टाइप करना है। तो आपको नीचे की साइड में रीसेट का ये ऑप्शन होगा, रीसेट पे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आ जाएगा, रीसेट पे टैप करना है। तो आपको अगले पेज में सबसे नीचे आपको ये फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करना है, ठीक है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके Bluetooth की कीप्स स्टॉपिंग की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है, ठीक है। तो ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी प्रोसेस आपको बताएं सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके Bluetooth की कीप्स स्टॉपिंग की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी।